Hello dear students, today we will be discuss about the roadways. जैसे कि आपने जो प्रीवियस क्लासेस है वहाँ पर आपने जो स्टडी किया, जिसमें हमने जो कल के जो वीडियोस हैं वहाँ पे आपने देखा कि जो Transport है, वो जो Transport की जो सिस्टम है उसमें हम क्या कर सकते हैं, जो कोई भी जो ह्यूमंस है या फिर जो मटेरियल्स है उसको मूव करता है one place to another place, यानी किसी भी चीज़ को एक जगह से दूसरी जगह हम उसको ले जाने के लिए जिस मीन्स का हम यूज़ करें, जो भी माध्यम है, सो वो कहलाता है हमारा Transport। सो इसी में हमारा जो एक जो मीन्स है वो है आपका roadways. So roads are the most common means of transport, particularly for covering short distance. Means जो हम रोडवेज की हम बात करते हैं तो जो अभी का जो कॉमन जो मीन्स है, जनरली ज़्यादातर जो यूज़ है जो शॉर्ट डिस्टेंस के लिए वो आपका रोडवेज है, वही यूज़ किया जाता है। यानी रोड के माध्यम से ही हम एक जगह से दूसरी जगह मूवमेंट्स करते आते जाते हैं, हम मटेरियल्स को, सामानों को एक जगह से दूसरी जगह मूव करवाते हैं। So with industrial development the length of road has increase phenomenally and many stretch of forest even agriculture land have been cleared for building roads. Means जैसे जैसे क्या हुआ कि इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होते गया, जो जनरली आपके जो ह्यूमंस है वो अपने नीड्स के लिए जो फॉरेस्ट एरिया है, एग्रीकल्चर लैंड है, उनको क्लियर करके वहाँ पर रोड्स है वो बनाते गए, ताकि जो रॉ मटेरियल्स है या फिर ह्यूमंस का जो मोमेंट्स है, मटेरियल्स का जो मोमेंट्स है वो easily one place to another जो प्लेस है वहाँ पर किया जा सके। सो, अब यहाँ पर आता है कि roads are considerable the best means of transport for the following reasons, यानी कुछ जो रीजंस यहाँ पर बताए गए हैं जिसके माध्यम से हम कह सकते हैं कि जो रोडवेज है, हमारा जो रोड नेटवर्क है वो बेस्ट मीन्स है, बहुत ही हमारे लिए आवश्यक और बेहतर जो माध्यम है Transport का वो रोडवेज है। सो, वो रीज़न क्या है, तो फर्स्ट पॉइंट है कि they provide door to door service, यानी ये जो है डोर टू डोर, यानी जो जहाँ से जो मटेरियल्स है वो डोर टू डोर पहुँचा दे। जैसे हम रोड की बात करते हैं तो जो रोड्स हैं वो आप जो देखेंगे तो आपके घरों तक पहुँचा रहता है, चाहे वो रोड्स पक्की हो चाहे वो कच्ची हो, ये जो पहुँच है डोर टू डोर होता है, यानी घरों तक उसकी पहुँच होती है। आपके रेलवेज है, वाटरवेज है या फिर एयरवेज है, इसमें ऐसा नहीं होता है।
Then they are main means of transport in remote landlocked village, यानी जो ये जो रिमोट लैंड ऐसे जो विलेज जहाँ पर पहुँचना मुश्किल, वहाँ पर भी कुछ किसी न किसी रूप में जो रास्ते हैं, रोड्स है, वो गया होता है। आप अपने आसपास भी देखे होंगे, आपका गांव कहाँ पर है, आपके घर कहाँ पर है, और वहाँ पर आप कहीं ना कहीं किसी न किसी माध्यम से रोड गया हुआ है। Then they are used to build maintain in difficult terrain like forest and mountain, यानी ये जो रोड्स है उसको हम चाहे वो फॉरेस्ट एरिया हो चाहे वो माउंटेन एरिया हो, वहाँ पर भी इसको बेहतर तरीके से बनाया जा सकता है और उनका मेंटेनेंस किया जा सकता है। बट आप जो रेलवेज़ की बात करें तो माउंटेन एरिया में तो रेलवे ट्रैक बिछाना बहुत ही मुश्किल है और वहाँ पर तो शायद माउंटेन एरियाज में सुरंग के माध्यम से, टनल्स हैं उनके माध्यम से ही रेलवे ट्रैक्स बनाए जा सकते हैं। ऐसे ही जनरली माउंटेन में रेलवे ट्रैक बिछाना बहुत ही मुश्किल होता है। Then in India roads are classified into five categories, यानी अब ये तो हो गया उसके जो रीज़न जिसके कारण से बेस्ट मीन्स हम कह सकते हैं कि इसको रोडवेज को। अब इंडिया की बात करें तो यहाँ पर जो हमारे जो रोडवेज है उसको फाइव टाइप से कैटेगराइज किया गया है। एक जो होता है आपका नेशनल हाईवे, जो क्या करता है कनेक्ट स्टेट कैपिटल, जो स्टेट कैपिटल्स है उनको जो डिफरेंट जो स्टेट के जो कैपिटल है उनसे आपस में कनेक्ट करता है। मीन्स आप जो यहाँ पर जनरली आप देखेंगे तो ये जो आपका हमारा जो नेशनल हाईवे है वो एक स्टेट से दूसरे स्टेट को आपस में कनेक्ट करता है। सो वो आपका नेशनल हाईवे। देन आपका नेक्स्ट आता है कि बॉर्डर रोड। वो आपके जो बॉर्डर रोड की बात किया जाए तो वे जो मेन जो मीन्स होते हैं किसके जो सप्लाई लाइंस होता है जो remote area along India's border, यानी इंडिया का जो बॉर्डर एरिया है, यानी हम इंडिया के बॉर्डर की बात करें तो यहाँ पर किनारे वाला एरिया आपका जो बॉर्डर, जैसे आपका यहाँ पर आप देखेंगे तो इंडिया का जो बॉर्डर है इधर पाकिस्तान के साथ लगता है, तो इस एरिया में जो रोड्स जो बिल्ड होते हैं, आप इधर नेपाल एरिया में, हम इधर आपका देखोगे तो बांग्लादेश वाला एरिया है, तो इस एरिया में जो बॉर्डर रोड्स बिल्ड होते हैं तो ये आपका बॉर्डर रोड्स कहलाते हैं। यानी जो स्टेट आपके जो कोई भी जो डिफरेंट जो कंट्रीज़ के किनारे वाले जो एरिया में रोड जो बिल्ड होते हैं। देन नेक्स्ट आता है आपका स्टेट हाईवे। स्टेट हाईवे पे हम किसे लेंगे, जो कनेक्ट करता है डिस्ट्रिक्ट कैपिटल्स को विथ इन स्टेट, यानी उसी स्टेट के जो डिस्ट्रिक्ट जो कैपिटल्स हैं उसको आपस में, जैसे ये आपका एक हम एक स्टेट की बात करते हैं, जनरली हम यहाँ पर बात करें, हमारा जो छत्तीसगढ़ की हम बात करते हैं, सो आप यहाँ पर देखेंगे तो छत्तीसगढ़ है वो एक जो स्टेट, यहाँ पर आप दंतेवाड़ा ले लीजिए, यहाँ पर आपका जगदलपुर है, तो इसका जो कैपिटल यहाँ से एक रोड गया हुआ, फिर यहाँ पर आप उधर आगे चले गए, फिर आप यहाँ पर रायपुर पहुँच गए। तो इस टाइप से जो हमारा स्टेट हाईवे है वो एक डिस्ट्रिक्ट के दूसरे डिस्ट्रिक्ट जो है आपस में रोड्स कनेक्ट होते हैं, ये आपका स्टेट हाईवे। देन आपका डिस्ट्रिक्ट जो रोड आता है जिसको कहा है which connect the various town in a state, यानी जो स्टेट है डिस्ट्रिक्ट रोड्स की हम बात करें तो जो एक डिस्ट्रिक्ट में अलग-अलग जो टाउन्स है, शहर है, उसको आपस में कनेक्ट करते हैं, तो ये आपका क्या हो गया डिस्ट्रिक्ट रोड। देन आपका विलेज रोड पता है आपको, जो कि जो, अ, गाँवों को जो विलेज है उसको आपस में कनेक्ट करता है, सो ये आपका विलेज रोड। तो ये आपके फाइव जो कैटेगरीज के, एक जो नेशनल हाईवे, देन आपका बॉर्डर रोड, देन आपका स्टेट हाईवे, देन आपका डिस्ट्रिक्ट रोड, देन आपका विलेज रोड। सो ये फाइव जो टाइप से कैटेगराइज किए गए हैं। Then the world highest road is in India, यानी सबसे ऊँचा वाले जो रोड्स है, जहाँ पर सबसे ऊंचाई में जो रोड बना है वर्ल्ड का, वो इंडिया में है। It runs from Manali to Leh at an average height of 4000 metre, यानी मनाली से लेह का जो हाईवे है वो सबसे हाईएस्ट जो रोड है जो आपके 4000 मीटर्स का एवरेज हाइट है, वहाँ पर ये रोड्स बना हुआ है। यानी आपका हिमालय जो रीजन की हम बात करते हैं तो ऊपर ही वाला जो एरिया है, तो वहाँ से आपके जो मनाली और जो लेह का जो हाईवे है वो 4000 मीटर हाइट है, उसका ऊंचाई पर बना हुआ है, और ये आपका वर्ल्ड का सबसे हाईएस्ट रोड है। देन नेक्स्ट आता है कि जो नेशनल हाईवे डेवलपमेंट अथॉरिटी, जिसे एन एच डी ए भी कहा जाता है, उसने क्या किया, बिल्ड गोल्डन क्वाड्रिलेटरल्स, जिनका जो लेंथ है वो 5846 किलोमीटर है, connecting four of India's major metropolitan cities Chennai, Mumbai, Delhi and Kolkata. Means आपके जो गोल्डन क्वाड्रिलेटरल्स की यहाँ पर बात किया गया, आपके पास मैप भी है बुक्स में, वो आप देख सकते हैं। सो वो क्या करता है, हमारे जो फोर जो मेन जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ है, जिसमें आप यहाँ पर आप दिल्ली देख लिए, देन आप इधर आपके आके आ गए, यहाँ पर आपको कोलकाता मिल जाएगा, देन आपको यहाँ पर चेन्नई मिल जाएगा, देन आप यहाँ से मुंबई चले गए, आप मुंबई, फिर आपका दिल्ली। तो इस रूप से एक जो गोल्डन क्वाड्रिलेटर जो बनाते हैं, सो ये जिनका जो 5846 किलोमीटर है उसको जो डेवलप कर रहे हैं national highway authority development authority of India.
Then east west corridor यानी आपका यहाँ से जो एरिया है, इधर से आपका अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया होते हुए आपका इधर आपका, आप यहाँ पर वेस्ट आपका गुजरात के एरिया है, वहाँ से ईस्ट वेस्ट जो कॉरिडोर है, एक जो रोड्स बना हुआ है वो आपका एक कहलाता है, जिसका जो डिस्टेंस है seven thousand three hundred kilometre, यानी यहाँ से आपका अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया यहाँ से होते हुए वो आपका यहाँ पर कनेक्ट करता है। देन ये आपका कहाँ, ये जो एरिया है आपका जो मैंने बताया उसमें आप जो देखेंगे ईस्ट वेस्ट जो कनेक्ट सिलचर है in the east and Porbandar in the west, यानी जो आपका गुजरात का जो लास्ट पोरबंदर एरिया था वहाँ पर, देन आपका इधर आपका सिलचर है वहाँ से। देन नॉर्थ साउथ कॉरिडोर, यानी आपके जो नॉर्थ साउथ यानी आपका जो ऊपरी जो भाग ऊपर वाला जो इंडिया का जो एरिया था वहाँ से कनेक्ट करते हुए आपका इधर आपका डाउन साइड आप जाके देखेंगे तो यहाँ पर आपका कन्याकुमारी, देन आपके इधर जो आ, कश्मीर का जो एरिया है तो उनको कनेक्ट करने के लिए आपके नॉर्थ साउथ कॉरिडोर बना जो श्रीनगर से लेकर कन्याकुमारी को आपस में कनेक्ट करता है। तो ये कुछ जो मेजर आपके जो इंडिया के जो रोड्स हुए, अब वहाँ पर वर्ल्ड का जो बताया गया some of the prestigious roads in the world, world के कुछ जो मेजर जो रोड्स है उसके बारे में हम यहाँ पर देखें तो आपका आता है कि फर्स्ट आप देखेंगे तो ट्रांस कैनेडियन हाईवे जो आपके किनको लिंक करता है तो वैंकूवर है जो आपके ब्रिटेन कोलंबिया है, ब्रिटिश कोलंबिया है, उससे सेंट जॉनसन सिटी है, न्यू फाउंडलैंड है, उसको कनेक्ट करता है। देन आपका नेक्स्ट आता है कि जो ट्रांस कॉन्टिनेंटल स्टुअर्ट हाईवे वो आपके जो कनेक्ट करता है किसको, डार्विन है, वहाँ से डार्विन और मेलबर्न है उसको आपस में जोड़ते हुए टेनेंट है, क्रिक और एलाइस स्प्रिंग है जो ऑस्ट्रेलिया है वहाँ को आपस में कनेक्ट करता है। देन जो हाईवे चाइना का है वो चेंगडू है उसको लिहासा है उससे कनेक्ट करते हैं तिब्बत के एरिया में वहाँ पर। देन इंडिया का आता है डॉट गोल्डन कोऑर्डिनेटर्स की बात करते हैं या फिर जिसे सुपर एक्सप्रेस वे भी कहा जाता है इंडिया का। सो इनको आपस में कनेक्ट करते हैं। सो ये आपके रोडवेज नेटवर्क है जहाँ पर आपको डिफरेंट टाइप के जो रोड नेटवर्क है वो देखने को मिलता है। नेक्स्ट आपका आता है क्या, रेलवेज। यहाँ पर आपको इमेज जो बना हुआ है उसमें आप जो देख सकते हैं आ, ये इंडिया का जो आपका रेलवे नेटवर्क, यहाँ पर आपका रोडवेज दिया हुआ है जिसमें इस इमेज में आप इंडिया का मैप है उसमें ये आपका गोल्डन कोऑर्डिनेटर रेड कलर में आपको दिखाया गया है। ये आपका श्रीनगर से स्टार्ट होते हुए आपके कहाँ तक आएगा, ये इधर कन्याकुमारी लास्ट, ये आपका नॉर्थ साउथ हो गया आपका कॉरिडोर हाईवे है। देन आपका यहाँ से सिलचर से आप देखेंगे यहाँ से आपका सो अरुणाचल प्रदेश होते हुए आपका सिक्किम होते हुए ऐसे ये आपका गुजरात का जो पोरबंदर है यहाँ को कनेक्ट करता है।
सो ये कुछ जो मेजर आपके रोड्स हैं उसके बारे में बताया गया। इसके अलावा और बहुत सारे जो रोड्स हैं इंडिया में बने हुए हैं। सो ये आपके रोडवेज हुआ। नेक्स्ट जो क्लास होगा हम वहाँ पर आपके रेलवेज की स्टडी करेंगे। So okay, thank you.